Hello friends, welcome in BW Campus. आप सभी को अवगत है, आज 6 जुलाई 2019 कल हमारा बजट पास हुआ, जिसको माननीय Nirmala Sitaraman जी ने पास किया। हमारी full time lady minister finance की, इससे पहले इंदिरा गांधी जी ने किया था, जबकि वो अतिरिक्त प्रभार के तहत इस पद को ग्रहण की थी। तो दोस्तों चलिए, आज का हमारा एमसीक्यू पूरा बजट बेस्ड ज़्यादा है, तो हम इसकी शुरुआत करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, वित्त मंत्री Nirmala Sitaraman ने बजट 2019 भाषण के दौरान घोषित नई जल संरक्षण योजना का क्या नाम दिया है? ओके, इस योजना का नाम है हमारा जल जीवन मिशन। इस योजना को उन्होंने नाम दिया है हमारा जल जीवन मिशन। Nirmala Sitaraman जी ने 2024 तक सभी ग्रामीण परिवारों को हर घर जल लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए जल शक्ति मंत्री के तहत जल जीवन मिशन की घोषणा की। उन्होंने यह भी बताया कि जल शक्ति अभियान के लिए पहचाने जा रहे दो सौ छप्पन जिले भर में फैले पंद्रह सौ बानवे महत्वपूर्ण और शोषित ब्लॉक इनमें शामिल किए गए हैं। तो आप ये जान सकते हैं, ये एक अच्छा कदम है इस बजट में। एंड हमारा सेकंड क्वेश्चन है, भारत में अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए Nirmala Sitaraman द्वारा घोषित शिक्षा संस्था का नाम। तो दोस्तों ये हमारा National Research Foundation, ये हमारा सही जवाब है। एंड वित्त मंत्री Nirmala Sitaraman जी ने राष्ट्रीय अनुसंधान फाउंडेशन एनआरएफ को देश में अनुसंधान के लिए धन समन्वय और बढ़ावा देने का प्रस्ताव दिया। यह विभिन्न मंत्रालयों द्वारा दिए गए स्वतंत्र अनुसंधान अनुदान को आत्मसात करने में भी मदद करेगा। हमारा तीसरा क्वेश्चन है, आर्थिक सर्वेक्षण 2019 ने अनुमान लगाया है कि 2019-20 में सकल घरेलू उत्पाद में कितनी वृद्धि हुई है? तो दोस्तों इसका सही जवाब है हमारा सात प्रतिशत। काफ़ी अनुमान और आंकड़े जो कि आठ परसेंट से ऊपर दिखा रहे थे वो यहाँ पर फेल होते नजर आए एंड सात परसेंट निकल के आया, जबकि यह जो घटाव हुआ है ये वैश्विक स्तर पर हुआ है, जिसका असर भारत पर भी पड़ा है। हमारा चौथा क्वेश्चन है, 2019 में किन दो राष्ट्रों के पास सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट है? तो दोस्तों इसका जवाब हमारा है जापान एंड सिंगापुर।
हेनले पासपोर्ट सूचकांक 2019 के अनुसार जापान और सिंगापुर में दुनिया के सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट हैं। दोनों देशों ने 199 देशों में से शीर्ष स्थान हासिल किया, क्योंकि उनके पासपोर्ट एक सौ नवासी स्थानों पर वीजा मुक्त या वीजा ऑन आगमन यात्रा की अनुमति देते हैं। भारत छियासवें स्थान पर रहने वाले हेनले पासपोर्ट सूचकांक 2019 में छियासवें स्थान पर हमारा भारत था। भारत मॉरिशस और साओ टोम और प्रिंसेप के साथ स्थिति साझा करता है, मतलब इन दोनों राष्ट्रों के भी छियासवें स्थान हैं। साथ ही साथ मैं आपको ये बात बता दूं कि 2018 में भारत का उन्यासीवां स्थान था, मतलब 79 स्थान पे भारत स्थापित था। तो आप देख सकते हैं कि भारत की स्थिति ठीक नहीं है, सूचकांक में और डाउन चला गया है। तो दोस्तों अब हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा बहुत ही महत्वपूर्ण है ये। केंद्र सरकार ने किन दो पहचान पत्रों को विनिमय बनाने का प्रस्ताव दिया है? तो ये हमारे पहचान पत्र हैं पैन और आधार। इसके सही जवाब है पैन एंड आधार। आपने देखा होगा जीएसटी भरते समय पैन कार्ड का इस्तेमाल आवश्यक था, मैंडेटरी था, बट वहां पर रिलैक्सेशन इस बार से दे दिया गया है कि आधार कार्ड से भी आप काम चला सकते हैं। तो ये चीज इस बार के लिए बजट में सबसे नई थी। हमारा छठा क्वेश्चन है, सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों में ऋण को बढ़ावा देने के लिए केंद्रीय बजट 2019 में कितनी राशि आवंटित की गई है? ये महत्वपूर्ण इसलिए भी क्वेश्चन हो जाता है बिकॉज इसका असर सीधी तौर पे हमारी आम जनता पर पड़ता है और इसमें जो बजट एलोकेशन है वो सत्तर हजार करोड़ रुपए रखा गया है। केंद्रीय बजट 2019 रुपए का प्रावधान प्रस्तावित करता है। क्रेडिट को बढ़ावा देने के लिए सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों को सत्तर हजार करोड़ रुपए, बैंकों को प्रौद्योगिकी का लाभ उठाने, ऑनलाइन व्यक्तिगत ऋण और डोरस्टेप बैंकिंग की पेशकश करने और पीएसबी के ग्राहकों को सभी पीएसबी में सेवाओं का उपयोग करने में सक्षम बनाने का काम सौंपा गया है। तो आप ये जान सकते हैं पब्लिक सेक्टर बैंक में कितना बड़ा ये बूम लाने वाला कदम है।
तो हमारा अगला क्वेश्चन है सातवां, केंद्र सरकार ने बजट 2019 में निम्नलिखित में से किसके आधुनिकीकरण का प्रस्ताव किया है ताकि जीवन यापन में आसानी हो सके? तो यह प्रस्ताव हम जानते हैं काफी समय से यह लचर व्यवस्था झेल रही हमारी इंडियन रेलवे है, जिनके रेलवे स्टेशनों पर केंद्र सरकार ने आधुनिकीकरण का प्रस्ताव किया है ताकि जीवन यापन में आसानी हो सके। इस साल के अंत में आधुनिकीकरण की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। तो ये एक बहुत ही बढ़िया निर्णय है हमारे रेलवे स्टेशन प्लेटफॉर्म्स के लिए। हमारा आठवां क्वेश्चन है, मत्स्य पालन क्षेत्र के लिए केंद्र सरकार द्वारा प्रस्तावित योजना का नाम क्या है? ये हमारा है सेकंड ऑप्शन, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना। केंद्र सरकार ने मत्स्य क्षेत्र में महत्वपूर्ण बुनियादी ढांचे के अंतर को दूर करने के लिए प्रधानमंत्री मातृ संपदा योजना का प्रस्ताव किया है। मत्स्य पालन विभाग द्वारा एक मजबूत मत्स्य प्रबंधन ढांचा स्थापित किया जाएगा। तो अब जो ये योजना स्टार्ट हुई है, इस योजना पर क्रियान्वयन भी अब स्टार्ट हो जाएगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण था। तो अब हमारा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन, वर्ष 2019 के लिए 21वीं राष्ट्रमंडल चैंपियनशिप में आयोजित की जाएगी। ठीक है, तो इसका हमारा जवाब है ओडिशा। ओडिशा सरकार के खेल और युवा सेवा विभाग ने table tennis federation of India TTFI और Odisha state table tennis association OSTTA के साथ वर्ष 2019 से 21 में राष्ट्रमंडल चैंपियनशिप की मेजबानी के लिए एक समझौता ज्ञापन एमओयू पर हस्ताक्षर किया है। 17 से 22 जुलाई 2019 को कटक, ओडिशा के जवाहरलाल इंडोर स्टेडियम में आयोजित किया जाएगा। तो आप ये देख सकते हैं ओडिशा द्वारा ये कितना महत्वपूर्ण कदम उठाया गया है अपने खेल सुधारों के लिए। हमारा अगला क्वेश्चन है, यूके इंडिया अवार्ड्स के तीसरे संस्करण के दौरान किस बैंक ने वित्त संगठन का वर्ष जीता? ओके, तो ये बैंकिंग के लिए सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जो कि इस क्वेश्चन के आने की संभावना भी काफी बढ़ जाती है। ये अवार्ड बहुत ही महत्वपूर्ण है।
इसका सही जवाब है हमारा Axis Bank. 2019 यूके इंडिया अवार्ड्स ने लंदन में वार्षिक यूके इंडिया वीक के समापन को चिन्हित किया। यह लंदन में स्थित मीडिया हाउस इंडिया इंक द्वारा आयोजित यूके इंडिया अवार्ड का तीसरा संस्करण था। Axis Bank लिमिटेड को वर्ष के वित्त संगठन से सम्मानित किया गया। तो आप देख सकते हैं Axis Bank की एक अच्छी छलांग है इस सेक्टर में। अब हमारा अगला क्वेश्चन है 11, किस क्षेत्र के लिए बजट 2019 में घोषणा के अनुसार एक नया टीवी चैनल लॉन्च किया जाएगा? तो ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण कदम है जो हमारे युवाओं को भी प्रेरणा देगा। इस बात से तो आप समझ चुके होंगे कि जवाब क्या होना चाहिए। सही सोचा, जवाब है हमारा स्टार्टअप्स। स्टार्टअप के लिए चैनलों के डीडी गुलदस्ता के तहत सरकार एक नया टीवी चैनल शुरू करेगी। यह चैनल स्टार्टअप को बेहतर तरीके से अपनी पहल को मजबूत करने और विकसित करने में मदद करेगा। चैनल के नाम और प्रोग्राम की घोषणा जल्द ही की जाएगी। तो आप ये देख सकते हैं जो हमारे स्टार्टअप्स ओपन होते हैं और उनमें स्टार्टअप्स में इतने सारे वेरिएशंस होते हैं जिनके कारण स्टार्टअप्स हमारे बंद हो जाते हैं। 90% स्टार्टअप्स अपने 4 साल के कार्यकाल तक आते आते बंद हो जाते हैं। तो इन चीज़ों में ब्रेकआउट लाने के लिए हमारी मोदी गवर्नमेंट ने इस 19 के बजट में इस चीज़ को बढ़िया से पास किया है कि न्यूज़ चैनल, मतलब जो हमारा डीडी था चैनल देश का, इस पर स्टार्टअप्स का एक चैनल ही चलाने का, एक कार्यक्रम चलाने का प्रावधान रखा गया। हमारा 12वां क्वेश्चन है, आईएमएफ बोर्ड ने किस राष्ट्र के लिए 6 बिलियन अमेरिकी डॉलर के ऋण पैकेज की मंजूरी दी है? तो आप ये समझ सकते हैं, इसमें बताने की कोई भी गुंजाइश नहीं है कि हमारा सबसे करीब में गरीब मुल्क कौन सा है। तो आप ये समझ चुके होंगे वो गरीब मुल्क पाकिस्तान है, जिसकी बंद कंगाल हाली के बावजूद इतनी अकड़ होती है और इतनी शर्मनाक चीज़ों और शर्तों के बाद उसे 6 बिलियन अमेरिकी डॉलर की आईएमएफ से मदद मिली हुई है। तो दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है 13वां, बजट 2019 में सालाना 400 करोड़ रुपए तक टर्नओवर वाली कंपनियों के लिए कर की दर कम की गई है। इन कंपनियों को अब कितनी टैक्स देना होगा? तो दोस्तों इसका सही जवाब है 25%।
बजट 2019 रुपए तक की वार्षिक टर्नओवर वाली कंपनियों के लिए कर की दर को 25% तक कम कर देता है। 400 करोड़ रुपए इस कदम से 99% से अधिक भारतीय कंपनियों को फायदा होगा, ऐसा हमारे आंकड़े में बजट में बताया गया है इस बार की। तो देखते हैं कॉरपोरेट वालों को और कौन-कौन सी मदद मिलने की गुंजाइश है, बिकॉज इससे ज़्यादा बढ़ के मदद की गुंजाइश की जा रही थी कॉरपोरेट वर्ल्ड में। हमारा चौदहवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने टोल फ्री सीएम हेल्पलाइन 1076 शुरू की है? तो ये हमारा अपना राज्य उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश सरकार ने एक टोल फ्री प्रधानमंत्री हेल्पलाइन 1076 शुरू की। यह योजना राज्य भर के लोगों को अपनी शिकायतें दर्ज करने में सक्षम बनाएगी और एक समयबद्ध कार्रवाई की जाएगी। प्रधानमंत्री योगी आदित्यनाथ हर महीने शिकायतों की व्यक्तिगत समीक्षा करेंगे। लोगों को अब अपनी शिकायत दर्ज कराने के लिए लखनऊ जाने की जरूरत नहीं है। झूठी शिकायत करने वालों के खिलाफ कार्रवाई होगी। सीएम हेल्पलाइन नंबर 1076 यह हेल्पलाइन 24/7 और राज्य के किसी भी हिस्से से काम करेगा। हेल्पलाइन के लिए 500 सीटर कॉल सेंटर की स्थापना भी व्यवस्था है। एंड ये बहुत ही महत्वपूर्ण कदम है कि अब इन सारी शिकायतों के लिए लखनऊ का आवागमन करने की जरूरत नहीं है, समय बचेगा। और जाहिर सी बात है, अगर सीएम सर के टेबल पे डायरेक्ट ये फाइल्स एंड इंफॉर्मेशंस पहुंच रही हैं तो अधिकारियों पर भी इस बात का दबाव होगा कि वो लचर व्यवस्था को बंद करें। हमारा अगला क्वेश्चन है पंद्रहवां, सबसे लंबी विद्युतीकृत रेलवे सुरंग किस राज्य में चालू की गई है? तो राज्य हमारा आंध्र प्रदेश है। दक्षिण मध्य रेलवे एससीआर ने आंध्र प्रदेश राज्य में चेरपोल्ली और रायपुर स्टेशनों के बीच 6.6 किलोमीटर लंबी सबसे लंबी विद्युतीकृत सुरंग का निर्माण किया हुआ है। सुरंग हाल ही में पूरी हुई ओबुला वरपल्ली वेंकटचलम नई रेलवे लाइन का हिस्सा है। तो आप देख सकते हैं आंध्र प्रदेश की एक नई उड़ान इस सेक्टर में। हम उम्मीद करेंगे कि और भी जगह पर ये चीज लागू हो।
अगला क्वेश्चन सोलहवां, जनता के लिए डीएनए आधारित नैदानिक सेवा प्रदान करने के लिए DNA fingerprinting and diagnostic CDFD केंद्र के साथ एमयू ने किस पर हस्ताक्षर किए? तो इसका आंसर है हमारा D, CSIR and CCMB। इनमें आप ये चीज देख सकते हैं, CSIR centre for cellular and molecular biology CCMB ने कम लागत पर जनता को डीएनए आधारित नैदानिक सेवा प्रदान करने और नए नैदानिक तरीकों को विकसित करने के लिए centre for DNA fingerprinting and diagnostic CDFD के साथ एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। एमओयू के उद्देश्यों में कम लागत पर जनता को गुणवत्ता वाले डीएनए आधारित नैदानिक सेवाओं का प्रावधान है। नए नैदानिक तरीकों को विकसित करना और मानव अनुवांशिक विचारों की समझ में सुधार करने के लिए वैज्ञानिक अनुसंधान में संलग्न करना शामिल है। दोनों संस्थानों ने अनुवांशिक निदान में प्रशिक्षण और शैक्षिक गतिविधियों को करने के लिए पारस्परिक रूप से सहमति व्यक्त की है। सीडीएफडी एक बायोटेक्नोलॉजी अनुसंधान केंद्र है जो विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय के जैव प्रौद्योगिकी विकास द्वारा संचालित है। यह हैदराबाद तेलंगाना में स्थापित है। तो आप देख सकते हैं ये कितना महत्वपूर्ण कदम उठाया गया है। अगला हमारा क्वेश्चन है question number 17, world economic forum WEF की टेक्नोलॉजी पायनियर्स अवार्ड 2019 से किस संस्था को सम्मानित किया गया है? तो इसका सही जवाब हमारा है हमारा बी ऑप्शन, क्वांटेला इंक। हैदराबाद और सिलिकॉन वैली की मुख्यालय वाली डिजिटल प्रौद्योगिकी कंपनी को वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम WEF के टेक्नोलॉजी पायनियर्स अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया। इसे उनसठ से अधिक शिक्षाविदों, उद्यमियों, उद्यम पूंजीपतियों और कारपोरेट अधिकारियों की चयन समिति द्वारा चुना गया है। क्वांटेला यह एक नए युग की डिजिटल प्रौद्योगिकी समाधान कंपनी है जो आईओटी, इंटरनेट ऑफ थिंग्स पर केंद्रित है। यह एक व्यापक अनुकूल योग्य स्केलेबल प्लेटफॉर्म आउटलाइंस आउटलाइंटिस प्रदान करता है जो शहरों को सामाजिक, आर्थिक और पर्यावरणीय समस्याओं के बारे में पूर्वानुमान लगाने और उन्हें हल करने में मदद करता है। तकनीकी, इस वर्ष प्रौद्योगिकी अग्रणी एआईआर कृत्रिम बुद्धिमत्ता आईओटी पर ध्यान केंद्रित करने वाले उद्योगों के विविध सेट में सुधार उभरा है। रोबोटिक्स, ब्लॉकचेन आदि। तो दोस्तों आप ये देख सकते हैं क्वांटेला एक महत्वपूर्ण कंपनी है। हमारा अगला क्वेश्चन है question number 18, Bharat AXA life POS सरल जीवन बीमा योजना की पेशकश करने के लिए भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस के साथ किसने समझौता किया हुआ है? तो इसका जवाब है हमारा एयरटेल पेमेंट्स बैंक। देश में पहला live payments bank Airtel payments bank ने Bharti AXA life POS point of sale पर जीवन बीमा योजना की कोशिश करने के लिए भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस के साथ साझेदारी की है, जो कि 5 लाख रुपए तक का शुद्ध जीवन बीमा है। भारत में कम बीमाकृत और बिना बीमा वाले खंडों के उद्देश्य से एयरटेल पेमेंट्स बैंक के 25,000 रिटेल आउटलेट पर उपलब्ध पॉलिसी का विस्तार 60,000 बैंकिंग बिंदुओं पर किया जाएगा। ग्राहकों को 3 से 5 लाख के बीच जीवन कवर का विकल्प दिया जाता है और इसे जल्द ही 25 लाख रुपए तक बढ़ा दिया जाएगा। 18 से 55 वर्ष के बीच का कोई भी व्यक्ति इस उत्पाद के लिए नामांकन कर सकता है। 2018 में एयरटेल पेमेंट्स बैंक ने प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना PMJJBY की पेशकश करने के लिए भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस के साथ भागीदारी की थी। तो आप ये चीज़ देख सकते हैं कि बैंकिंग से रिलेटेड कितने महत्वपूर्ण बदलाव हो रहे हैं। हमारा 19वां क्वेश्चन, डेटा सुरक्षा और फ्रेम डेटा सुरक्षा विधेयक पर मुद्दों का ध्यान करने के लिए भारत सरकार द्वारा गठित डेटा सुरक्षा विशेषज्ञों की समिति की अध्यक्षता कौन करता है? तो इसके ऑप्शन हैं हमारे option number D, B N Shri Krishna ji. Electronics और सूचना और प्रौद्योगिकी मंत्री रविशंकर प्रसाद ने लोकसभा में एक लिखित जवाब में कहा कि डेटा सुरक्षा विधेयक नाम के डेटा गोपनीयता पर व्यापक कानून व्यक्तिगत डेटा की सुरक्षा को मजबूत करने के लिए तैयार है। सरकार ने डेटा सुरक्षा पर विशेषज्ञों की एक समिति बनाई है। सर्वोच्च न्यायालय और न्यायमूर्ति सेवानिवृत्त बी एन श्रीकृष्ण की अध्यक्षता में डेटा संरक्षण और फ्रेम डेटा संरक्षण विधेयक पर मुद्दों का ध्यान करने के लिए इसने एक निजी डेटा संरक्षण विधेयक पीडीपीबी का मसौदा जारी किया है, जिसे संसद में अनुमोदन के लिए रखा जाएगा। तो आप देख सकते हैं ये बहुत महत्वपूर्ण अध्यक्ष हैं और इनके क्वेश्चंस मतलब हमारे एग्जाम्स में आने की उम्मीदें भी बहुत ज़्यादा हैं, बिकॉज डेटा सुरक्षा एक बहुत ही बड़ा मुद्दा भारत के लिए बना हुआ है। हमारा बीसवां क्वेश्चन है, शोधकर्ताओं ने एफ आर बी एक लाख अस्सी हजार नौ सौ चौबीस के स्रोतों का पता लगाने के लिए किस टेलीस्कोप का उपयोग किया, जो कि ब्रह्मांडीय ऊर्जा की एक रहस्यमयी शक्तिशाली पल्स है, जिसे फास्ट रेडियो बर्स्ट एफआरबी के रूप में जाना जाता है। तो ये हमारा ऑप्शन नंबर ऑप्शन डी है, Australian square kilometre array pathfinder, हमारा पाथ फाइंडर है ए एस के ए पी। पहली बार शोधकर्ताओं की एक अंतर्राष्ट्रीय टीम ने F R B one eight zero nine two four के स्रोत की खोज की है, जो कि ब्रह्मांडीय ऊर्जा की एक रहस्यमयी शक्तिशाली पल्स है, जिसे फास्ट रेडियो बर्स्ट एफआरबी के रूप में जाना जाता है, जो केवल एक सेकंड में एक अंश तक चली। यह खोज पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में ऑस्ट्रेलियाई square kilometre array pathfinder A S K A P radio telescope का उपयोग करके की गई है। ऐसा कहा जाता है कि इसकी उत्पत्ति पृथ्वी से 3.6 बिलियन प्रकाश वर्ष दूर मिल्की वे के आकार की आकाशगंगा के बाहरी इलाके में हुई थी। पहला F R B F R B one two one one zero B दो हज़ार सात में खोजा गया था और अब तक 80 से अधिक का पता लगाया जा चुका है। ए ए ए एस जनरल साइंस में प्रकाशित निष्कर्ष अध्ययन में प्रमुख। तो दोस्तों आप ये चीज़ देख सकते हैं कि कितनी महत्वपूर्ण यह हमारी उड़ान थी Australian square kilometre array pathfinder की। तो दोस्तों आज का करंट अफेयर यही समाप्त होता है। वीडियो को लाइक करें एंड अपने विचार कमेंट सेक्शन में रखें। Never give up.